Namaste Vidyarthiyo, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। तो आज का जो सेशन है ये एक हमारा concept through question सेशन है। तो इसमें हम GATE 1998 electronics and communication branch का जो भी मैट्रिक्स एंड डिटर्मिनेंट से क्वेश्चन है उसको देखने वाले हैं। तो सेशन स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से इतना बोलूंगा कि अगर आप मेरे से कनेक्ट होना चाहते हैं या आपको कोई डाउट्स रहता है सेशन में या कोई गाइडेंस टिप चाहिए तो आप मेरे telegram जो मेरा चैनल है या मेरा जो ग्रुप है उस पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक जो है इसी का आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए फिर आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया हुआ है, the eigen values of the matrix A are. तो यहाँ पे ऑप्शन बेस्ड क्वेश्चन है। अब यहाँ पे कंसेप्ट क्या इन्वॉल्व है, देखिए कंसेप्ट। तो कंसेप्ट आपका है, अगर मेरे पास एक ए मैट्रिक्स है, ठीक है, तो मैं यहाँ एन क्रॉस एन कर लेता हूं, ए एन टू और ऐसे ही ये मेरा ए एन एन हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक मेरा क्या हुआ, एन क्रॉस एन मैट्रिक्स, ठीक है। अब ये एन क्रॉस एन मैट्रिक्स है तो ऑर्डर क्या है मैट्रिक्स का, स्क्वायर मैट्रिक्स का ऑर्डर है एन यहाँ पे, ठीक है। अगर ऑर्डर एन है इसका मतलब आइगन वैल्यूज कितने होंगे यहाँ पे, आइगन वैल्यूज भी यहाँ पे मेरे number of eigen values will be n and they can be lambda one, lambda two, lambda three and lambda n like this, okay. तो ठीक है, यहां पे कुछ प्रॉपर्टी का बात करता हूं। तो प्रॉपर्टी क्या बोलता है कि ये जो मेरे पास आए, अगर एक मैट्रिक्स है एन क्रॉस एन, तो ये जो डिटर्मिनेंट होगा मैट्रिक्स का, determinant of A, this will be equal to the product of eigen values. Product of eigen values होता है जो डिटर्मिनेंट होता है। And trace, trace of A, अब ये ट्रेस मतलब क्या होता है, तो देखिए ये जो प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट होता है ना, ये प्रिंसिपल डायगोनल एलिमेंट, या इसको हम बोलते हैं लीडिंग डायगोनल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल डायगोनल, या बोलते हैं हम इसको लीडिंग डायगोनल भी। तो ये जो लीडिंग डायगोनल होता है इसका जो सम होता है that is what, that is your trace.
ठीक है, इसको हम ट्रेस बोलते हैं। तो यही दो प्रॉपर्टी यूज करके हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे टू क्रॉस टू मैट्रिक्स है। सबसे पहले यहाँ पे क्या बोला गया है कि देखिए यहाँ पे अगर मैं डिटर्मिनेंट कैलकुलेट करूँ तो ये डिटर्मिनेंट क्या होगा, determinant will be minus one and trace is, trace is equal to zero. अब कौन से कौन से ऑप्शन सेटिस्फाई करता है, तो देखिए यहाँ पे तो ट्रेस टू है, माइनस टू है, यहाँ पे जीरो है, तो ट्रेस यहाँ पे सेटिस्फाई करता है, और यहाँ पे भी ट्रेस जीरो है तो ट्रेस यहाँ पे भी सेटिस्फाई करता है। अब डिटर्मिनेंट की बात करते हैं। डिटर्मिनेंट यहाँ पे क्या होगा, this will be equal to J square minus J square, so that will be plus one, and here it will be minus one. So determinant यहाँ पे सेटिस्फाई करता है ट्रेस भी, so option D is your correct answer. Okay, तो ये टाइप से हम सॉल्व कर सकते हैं, या तो फिर जो कि हमको पता है A minus lambda I equal to zero, इससे भी सॉल्व कर सकते हैं। तो ये तो सभी को पता है, इसको मैं डिस्कस नहीं करूँगा। अब और एक चीज देखिए, ये जो मैट्रिक्स दिया हुआ है यहाँ पे A equal to A transpose, इसका मतलब क्या हुआ, that this is a symmetric matrix, and in symmetric matrix what we know that your eigenvalues, they are always real. In a symmetric matrix, eigenvalues are always real. So that is why you can see if you want to differentiate between option C and option D, तो मेरे को एक ही दिख रहा है क्या कि जो D है ये मेरा रियल है, तो इसी वजह से ऑप्शन डी होगा। ठीक है, तो ये जो क्वेश्चन है इसका आंसर क्या है आपका डी है। तो इसी के साथ जो है ये वाला सेशन एंड होता है। नेक्स्ट सेशन में हम लोग और भी क्वेश्चंस देख लेंगे। तो अगर आपको सेशन अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe कर दीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you.